हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर से आप लोग के साथ जुड़ चुके हैं। दोस्तों, एएनएम की एक नई नौकरी फिर से आ चुका है। अब ये जो एएनएम की नई नौकरी है, इसमें एएनएम वालों के लिए आवेदन करने का मौका दिया गया सिर्फ एएनएम कैंडिडेटों को। और इसके लिए सीट की बात करेंगे तो 1155 सीटों के लिए नई वैकेंसी जारी किए गए हैं और परमानेंट वैकेंसीज होंगे। ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, किसी भी स्टेट से हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। चलिए डिटेल्स में जानकारी लेते हैं कि ये वैकेंसी कहाँ से निकल करके आ रही है, सिलेबस क्या है, सैलरी क्या है, लास्ट डेट क्या है। साथ ही दोस्तों इसके लिए ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड कैसे करेंगे, संपूर्ण जानकारी के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों अगर आपने अभी तक ये पेपर कटिंग नहीं देखा तो बिल्कुल रूप से देख लीजिए, और हमने पिछले वीडियो के माध्यम से भी जानकारी दे रखे थे इसके बारे में, और आज भी इसमें दिया गया, आज बहुत कुछ दिया गया है, पूरा जानकारी आराम से आप लोग लीजिएगा। 1155 एएनएम पदों पर बहाली, पहली बार परीक्षा से भर्ती, सिलेबस तैयार। यानी अब 1155 एएनएम के जो पदों के लिए नई वैकेंसी आया हुआ है उसमें पहली बार ऐसा होगा जो कि परीक्षा लेकर के यहाँ पर भर्ती लिए जाएंगे, और इसके सिलेबस भी तैयार हो चुका है, सिलेबस भी जानकारी दे देते हैं। एएनएम बनना है तो सरकार की पॉलिसी योजना, आ, सरकार की फ्लैगशिप योजना भी रटनी होगी, यानी कि सरकार की एक फ्लैगशिप जो योजना है उसको भी रटना होगा, तब आप लोग एएनएम बनेंगे। नीचे चलिए आपको हम दिखाते हैं। प्रदेश में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम की भर्ती पहली बार परीक्षा के जरिए होगी। चिकित्सा विभाग ने पहली बार सिलेबस तैयार किया। इसमें सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर के साथ चिकित्सा विभाग की योजनाओं को शामिल किया गया। निःशुल्क दवा यो, जांच योजना, जननी शिशु सुरक्षा, Rajshri health wellness centre, Chiranjeevi, Archi R G H S सहित सरकार के अन्य फ्लैगशिप योजना शामिल होंगे। यानी दोस्तों ये जो वैकेंसी है राजस्थान स्वास्थ्य विभाग की तरफ से निकल कर आ रही है, और इस बार 1155 सीटों के लिए एएनएम की नई वैकेंसीज परमानेंट आएंगी, और इसके लिए पूरी प्रक्रिया करने के लिए डिपार्टमेंट को भेज दिया गया। अब डिपार्टमेंट बहुत ही जल्दी आप लोगों को यहाँ पर विज्ञापन निकाल कर देंगे। हमने पिछले वीडियो में जानकारी दिए थे। अब ये जो विज्ञापन है राजस्थान सरकार की तरफ से है, तो राजस्थान के अंतर्गत जितने भी एएनएम कैंडिडेट हैं सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को तो अप्लाई करेंगे, लेकिन जो कैंडिडेट अदर स्टेट के हैं, दूसरे राज्य के हैं, उस कैंडिडेट को अगर फॉर्म अप्लाई करना होगा तो सबसे पहले राजस्थान जो नर्सिंग काउंसिल है इसमें आपको रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करना होगा। अगर रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र नहीं करते हैं तो फिर आप इस फॉर्म को नहीं भरेंगे। इसलिए जो दूसरे स्टेट के कैंडिडेट हैं तो इस में फॉर्म भरने के लिए राजस्थान नर्सिंग काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इस 1155 सीटों के लिए। दोस्तों बात कर लेते हैं कि अभी तक में राजस्थान में कितने कैंडिडेट हैं जिनका एएनएम में वहाँ पर रजिस्ट्रेशन है, यानी कितने कैंडिडेट इस फॉर्म को भरेंगे। अगर 2017 से डाटा लीजिएगा तो 2017 में उन्नीस सौ उनतीस, अठारह में उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस में उन्नीस सौ चौहत्तर, इस तरह से एएनएम की जो संख्या इसको आप लोग जोड़ लीजिएगा। जोड़िएगा तो अगर आप लोग 2000 के अनुसार से चलिएगा तो दो चार छः आठ सोलह और यहाँ पर कितना हो गया सोलह और दो अठारह, यानी कि यहाँ पर अठारह हज़ार उन्नीस हज़ार के आसपास कैंडिडेट है अभी के टाइम में जो यहाँ पर एएनएम का फॉर्म भरेंगे। कितने सीटों के लिए? तो ग्यारह से पचपन सीटों के लिए। तो ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा, बिल्कुल रूप से आप लोग आराम से एग्जाम की तैयारी करके इसे पास आउट कर सकते हो। कुछ हम सिलेबस पर फोकस कर देते हैं। सिलेबस पर अगर फोकस करोगे तो इस सिलेबस को देख सकते हो। सिलेबस यहाँ पर ये रखा गया है, सिलेबस हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर यह सिलेबस है, एक सौ अंकों की परीक्षा होगा, तीन भाग में परीक्षा होगा, सौ अंकों का होगा। पहला भाग में रहेगा सरकारी योजना के बारे में और संस्थान के बारे में, सामुदायिक स्वास्थ्य के बारे में, विवाह अधिनियम के बारे में। दूसरा जो डिपार्टमेंट होगा, दूसरा भाग, उसमें होगा मिडवाइफरी, स्वास्थ्य केंद्र प्रबंधन के बारे में। और तीसरा जो होगा राजस्थान का सामान्य ज्ञान, हिंदी अंग्रेजी भाषा और कंप्यूटर का ज्ञान रहेगा। इस तरह से आपको तीनों मिलाकर के एक सौ अंकों की परीक्षा होंगे। तो दोस्तों आप लोग दीपावली मना लीजिए और नवंबर महीने के फर्स्ट वीक तक ये फॉर्म आ जाएंगे। आप लोग अच्छी तरीके से फॉर्म को भर करके और तैयारी भी शुरू कर दीजिए और इस एएनएम ग्यारह सौ पचपन में एक सीट आप लोग पक्का अपना कर लीजिएगा। दोस्तों पूरे भारत देश के अंतर्गत एएनएम जीएनएम से कहीं से वैकेंसी आएगी तो सबसे पहले हम अपडेट देते रहेंगे। अगर आपको भी वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.